Hello friends, welcome to my channel Home Cook. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ veg biryani. तो सबसे पहले आप लोग मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज मैं आपको बताऊंगी कढ़ाई में आप veg biryani कैसे बना सकते हैं। तो यहाँ मैंने अपनी सारी सब्जियों को काट लिया है। यहाँ मैंने बीन्स लिया है बारीक कटी हुई, शिमला मिर्च बारीक कटा हुआ, गोभी को मैंने लिया बारीक कटा हुआ, सिर्फ फूल है उसका, टमाटर लिया है बारीक कटा हुआ, प्याज लंबे कटे हुए, हरी मिर्च लंबी कटी हुई, दही 2 चम्मच, जिंजर गार्लिक पेस्ट। आपके पास नहीं है तो आप ग्रेट करके भी डाल सकते हैं जिंजर गार्लिक को। तो अब मैं इसमें अपने सारे सूखे मसाले डालूंगी। सब्ज़ी मसाला पाउडर, इसके पहले मैंने गरम मसाला पाउडर डाला था 1 चम्मच के करीब। सब्जी मसाला पाउडर डालूंगी, ये भी लगभग 1 चम्मच के करीब रहेगा। काश्मीरी लाल मिर्च half tablespoon, biryani masala 1 tablespoon। Mix कर लेंगे इसे। इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो चलिए अब मैं दिखाती हूँ। यहाँ मैंने कढ़ाई लिया है, उसमें सरसों का तेल डाला है और इसे गर्म होने देते हैं। यहाँ मैंने चावल को धो के रखा है, pulav rice है वो। चावल को पहले ही धो के रख ले, फिर उसके बाद सारे काम करें। यहाँ मैंने हींग लिया है, जीरा डालूंगी मैं आधा टीस्पून, हाफ टी स्पून के करीब। जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल दूंगी मैं।
हम मिक्स कर लेते हैं। मैं डालूँगी गोभी और बीन्स। थोड़ा फ्राई करूँगी इसे मैं, 2 मिनट फ्राई कर लेते हैं। ये अभी हल्के फ्राई हो चुके हैं। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी हरी मिर्च, प्याज और शिमला मिर्च। इसे भी 2 मिनट फ्राई कर लेंगे। फ्लेम हमारा हाई रहेगा, हाई फ्लेम पे हम फ्राई करेंगे इसे। तो ये फ्राई हो चुका है। अब इसमें मैं डाल दूँगी टमाटर, हल्दी पाउडर, सॉल्ट टेस्ट के हिसाब से डालें अपने। मिक्स कर लेंगे। अब मैंने जो यहाँ मसाला तैयार किया था दही में डाल के, इसे भी मैं डाल दूँगी और मिक्स कर लेंगे। 1 मिनट इसे भून लेते हैं, थोड़ी देर ढक के भून लेते हैं हम। फ्लेम को लो कर देंगे ताकि हमारे टमाटर सॉफ्ट हो जाएं। एक बार चेक कर लेते हैं। तो ये हो चुके हैं। अब मैं इसमें अपने राइस डाल दूंगी जो मैंने धुल के रखा था। मिक्स कर लूँगी मैं इसे अच्छे से।
ये बहुत जल्दी बन जाता है और काफ़ी टेस्टी लगता है खाने। मैंने इस कटोरी से एक कटोरी चावल लिया था, तो मैं इसका डबल पानी लूँगी। थोड़ा और ले लूँगी मैं पानी, आधा कटोरी से कम। मिक्स कर लेंगे इसे। आप पानी अपने चावल के हिसाब से डालें। ढक देते हैं। फ्लेम को हाई कर देंगे जब तक बॉयल ना आए। चलिए एक बार चेक कर लेते हैं अपने चावल को। तो यहाँ एक बॉयल आ चुका है। ढक देते हैं हम इसे। फ्लेम को कर देंगे लो और इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। इसको छूना नहीं है कम से कम 6 से 7 मिनट तक। 6 से 7 मिनट हो चुके हैं। आइए चेक कर लेते हैं। ये देखिए थोड़े थोड़े और पानी है इसमें, तो मैं 1 मिनट के लिए और ढक दूंगी इसे मिक्स करने के बाद। 1 मिनट हो चुका है और मेरे चावल के पानी भी सारे सूख चुके हैं। तो अब मैं गैस को ऑफ़ कर दूंगी। ये देखिए मैं चेक करके दिखा रही हूँ आपको। ये देखिए कितने अच्छे से हो गए हैं। पुलाव है तो थोड़े एकदम सॉफ्ट नहीं होने चाहिए। तो मैं अब गैस को ऑफ़ कर दूंगी। थोड़ी देर छोड़ के उसके बाद हम इसे निकालेंगे। तो ये देखिए अब मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। ये हमारे पुलाव एकदम खिले खिले बने हैं, तो लग रहे हैं ना एकदम टेस्टी और लाजवाब। तो आप लोग भी ट्राई करिए और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। Bye bye and take care.